लगभग 200 साल पहले यूरोप में एक संगीतकार हुआ। उसका नाम था frederic chopin. वो संगीत बनाता था, पियानो बजाता था और ऐसा कमाल बजाता था कि उसे द पोएट ऑफ पियानो कहा जाता था। दिल से बजाता था और सुनने वाले के दिल को छू लेता था। महज उनचालीस साल की उम्र में उसका जिस्म सुपुर्द खाक हो गया, लेकिन उसका दिल आज तक बचा हुआ है। कहते हैं उसने संगीत को दिल से प्यार किया था, इसीलिए उसका संगीत भी बचा रहा और उसका दिल भी। प्यार, मोहब्बत, कला और कविता की सारी कहानियां दरअसल दिल की कहानियां होती हैं, तो आज हम दिल की इसी कहानी को सुनेंगे। frederic chopin, इनके नाम की स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन देख लीजिए। कुछ लोग शोपें कहते हैं तो कुछ लोग शोपां। जगह के हिसाब से उच्चारण थोड़ा सा बदल जाता है, लेकिन चोपिन कहना पूरी तरह गलत होगा। मेरे उस्ताद ने मुझे शोपां कहना सिखाया था। तो जनाब, शोपां का जन्म पोलैंड में 1810 में हुआ था और सिर्फ उनचालीस साल की उम्र में अठारह सौ उनचास में उनका निधन हो गया था। वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक में तीन जीनियस हुए। Number one Mozart, number two Beethoven, number three Chopin. Chopin इनमें सबसे जूनियर थे। वो बचपन से ही बीमार और जिस्मानी तौर पर कमज़ोर थे। फेफड़ों की बीमारी थी। डॉक्टरों ने कह दिया था कि 25-26 की उम्र से ज़्यादा ये नहीं जी पाएंगे, लेकिन ज़िंदगी से उनका दिल लग गया था, इसीलिए तमाम तकलीफ़ों के बाद भी उनचालीस तक तो जी गए। संगीत को लेकर उनकी लगन, उनका समर्पण इतना गहरा था कि कम उम्र में ही उनका नाम दूर तक फैलने लगा। भरी जवानी में ही वो इतने मशहूर हो गए थे कि जहां जाते उनके चाहने वाले उन्हें घेर लेते। लड़कियां उनसे शादी करने के अरमान पालती, उन्हें सामने पाकर खुशी के मारे चीखने लगती और बेहोश हो जाती थी। आयरनी देखिए, लोगों की इतनी दीवानगी के बाद भी शोपां के जीवन में प्रेम का सुख नहीं आया। संसार का सबसे रोमांटिक म्यूजिक बनाने वाले इस जीनियस के जीवन में प्रेम नहीं आया। एक बार तो आया था, लेकिन निभ नहीं पाया। उन्हें अपने ज़माने की मशहूर फ्रेंच लेखिका george sand से प्यार हुआ था। वो उनसे छह साल बड़ी थी। उन्होंने कुछ बरस साथ गुजारे, लेकिन दोनों में लाई भी न गई ते निभाई भी न गई।
दोनों बिल्कुल अलग स्वभाव के थे। शोपा बेहद इंट्रोवर्ट और संजीदा, george sand उतनी ही एक्सट्रोवर्ट और चंचल। दोनों अपने अपने फील्ड के महारथी, लेकिन दिल लगाने के बाद भी दोनों दिल को संभाल नहीं पाए। कहते हैं ना, फूलों जैसे दिखने वाले लोग कई बार कांटों से भी गहरे जख्म देकर जाते हैं। एक दिन george sand अलग हो गई। पहले से बीमार Chopin जज्बाती तौर पर और कमजोर हो गए। उसके बाद वो सिर्फ दो साल बच पाए। अठारह सौ उनचास में पेरिस में उनका निधन हो गया। लेकिन मरने से पहले Chopin ने एक अजीबो-गरीब डिमांड रखी। उन्होंने कहा, मेरा संगीत पूरी दुनिया में फैले, मेरा शरीर मेरी कर्म भूमि फ्रांस में दफन हो, लेकिन ऐ मेरे चाहने वालों, मेरे दिल को मेरे जिस्म से निकाल लो, उसे मेरे वतन ले जाओ, ताकि मरने के बाद भी मेरा दिल अपनी मिट्टी की खुशबू को महसूस कर सके। सच में ये अजीब डिमांड थी। पहले तो उनके चाहने वालों को लगा कि मोहब्बत में इनका दिल टूटा है, इसीलिए वह चाहते हैं कि उनके दिल को अलग दफन किया जाए। इस बात पर मुझे शजर अब्बास का एक शेर याद आता है। मुझको दिल से निकालने के लिए, मुझको दिल से निकालने के लिए उसने सीने से दिल निकाल दिया। लेकिन कहानी का एक दूसरा पहलू भी है। जैसा कि मैंने बताया, उनकी तबीयत खराब रहती थी, तो उन्हें कई बार नींद में ही यह एहसास होता था कि वो मर गए हैं। थोड़ी देर बाद जागते तो पाते कि अरे मैं तो जिंदा हूँ। इस तरह के ख्वाब उन्हें इतनी बार आए कि उनके मन में एक डर बैठ गया कि कहीं ऐसा तो नहीं होगा, अंदर मेरा दिल धड़कता रहे और बाहर लोग मुझे मरा हुआ समझ लें। अगर ऐसा होगा तो लोग मुझे जीते जी दफना देंगे। ये डर उनके भीतर गहरे बैठ चुका था। इसीलिए उन्होंने डिमांड रखी थी कि मरने के बाद उनके दिल को उनके जिस्म से अलग कर दिया जाए। अगर वह जिंदा होंगे तो ऑपरेशन के दौरान डॉक्टर को पता चल जाएगा और वह उन्हें बचा लेगा। साइकोलॉजी की भाषा में इस डर को कहते हैं टाफेफोबिया। उन बरसों में कई लोगों को ऐसा डर लगता था। इसी कारण लोग इस तरह की बातें अपनी वसीयत में लिख जाते थे। कुछ लोग तो अपने ताबूत में बाकायदा घंटी फिट करवाते थे कि अगर ताबूत में लेटे लेटे उनकी आंख खुल गई और उन्होंने खुद को जिंदा पाया तो अंदर लगी रस्सी खींच के वो घंटी बजा देंगे ताकि उनको दफन न किया जाए और बाहर वालों को पता चल जाए कि अंदर ये इंसान जीवित है।
Chopin को भी यही डर था, इसी कारण उन्होंने अपना दिल और जिस्म अलग करवाया। डॉक्टरों ने बड़ी सफाई से वो ऑपरेशन कर दिया। उनका जिस्म तो दफन हो गया, लेकिन उनके दिल को पेरिस से पोलैंड कैसे ले जाया जाए, बड़ी मुसीबत थी। जिस जार में उनके दिल को केमिकल में डुबो के सुरक्षित रखा गया था, Chopin की बहन ने वो जार अपने कपड़ों में छिपाया और बड़ी मुसीबतों के बाद उसे स्मगल करके पोलैंड ले गई। पोलैंड की मशहूर लेखिका हैं ओल्गा तोकारचुक, जिन्हें हाल ही में नोबेल प्राइज़ मिला है। उनका एक नॉवल है फ्लाइट्स, उसमें स्मगलिंग की इस घटना का बेहद मार्मिक वर्णन किया गया है। Chopin का दिल आज भी वारसा के एक चर्च में एक मर्तबान में रखा हुआ है। वहां जाने वाले टूरिस्ट उस नायाब दिल को देखना नहीं भूलते। वो दिल खामोश है क्योंकि वो दिल धड़कता नहीं है। सरफराज खालिद का एक शेर याद आता है, अब जिस्म के अंदर से आवाज़ नहीं आती, अब जिस्म के अंदर से आवाज़ नहीं आती, अब जिस्म के अंदर वो रहता ही नहीं है। दिल अलग और जिस्म अलग। वेस्ट में इसकी एक अलग ही परंपरा है। मशहूर लेखक थॉमस हार्डी के साथ भी यही हुआ था। उनका जिस्म अलग जगह दफन है और दिल अलग जगह। अंग्रेजी के महान कवि हुए शैली, उनके साथ भी ये बात जुड़ी हुई है। दिल अलग और जिस्म अलग दफन। शैली के साथ तो एक किंवदंती भी जुड़ी हुई है। कहते हैं कि जिस इलाके में शैली की मृत्यु हुई थी वहाँ बॉडी को दफन करने की इजाज़त नहीं थी, सो अग्नि से उनका अंतिम संस्कार किया गया। जिस्म जलता रहा, लेकिन उनके दिल ने जलने से इनकार कर दिया। मोहब्बत का अजीम शायर था शैली, दिल भला क्यों जलेगा, जाने किस तरह, किसी न किसी तरह वो दिल बचा रह गया। तब उनके चाहने वालों ने उनका वो दिल उनकी बेगम के सुपुर्द कर दिया, जिससे वो बेइंतहा प्यार करते थे। उनकी बेगम जब तक जिंदा रहीं उस दिल को हिफाजत से रखा, और जब मरी और कब्र में उतरी तो अपने महबूब का दिल अपने सीने पे रख के उतरी। खैर, ये तो किंवदंती है, मोहब्बत का अफसाना है, लेकिन क्या बुरा है। मोहब्बत की नज़में लिखने वाले, मोहब्बत का संगीत रचने वाले इन कलाकारों के इर्द गिर्द अगर ऐसे अफसाने बन जाएं तो भी कुछ बुरा नहीं है, क्योंकि इनका संगीत हमें सपनों की दुनिया में ले जाता है, क्योंकि इनकी शायरी हमें सपनों की दुनिया में ले जाती है, और सपनों की दुनिया आखिरकार अफसानों से तो बुनी जाती है।
तो दोस्तों, कैसा लगा ये एपिसोड? कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर आप इस जगह पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, और ज़्यादा जानकारियों के लिए मेरे वेबसाइट geet chaturvedi dot com पर विजिट कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।